दिनेश जी के साथ में मेरा बहुत पिछले कई सालों से बहुत प्यारा एसोसेशन रहा है और इनके साथ में जब भी कोई शो करने की बात आती है तो कुछ नया अलग करने को मिलता है हमें अलग-अलग concepts के साथ में आते हैं क्योंकि खुद music की बहुत बड़ी समझ रखते हैं और खुद musician भी है ये और जब मेरे सामने ये इस show को लेकर प्रस्ताव आया तो मैं बहुत खुश हुआ खुश इसलिए होगा क्योंकि जिन musicians को लेकर स्वाराला ये honor कर रहा है उन musicians उनके बारे में बहुत कम लोग music fraternity बहुत जानते हैं लेकिन क्या है ना बहुत सारे लोग उनके बारे में उनको उतना stage पर नहीं बुलाया जाता है या फिर उतना उनके बारे में कोई नहीं जानता है कोई पहचानता नहीं अब जैसे लक्ष्मिकान प्यारेलाल तो एलपी के बारे में सब जानते हैं लेकिन गोरक भाई के बारे में बहुत मुनासिब लोग जानते हैं तो घूरक भाई एक ऐसे शक्स हैं एक ऐसे इनसान है कि जिन्होंने प्यारे भाई लक्ष्मी कांद प्यारे लाल के बहुत सारे लगबख सभी गानों में अरेंजमेंट किया है गिटार का जितने भी बहुत सारे पीसे जैसे एक एक हसीना की ये पिर नजर ना लग जाये तो दिनेश जी ने मज़े बताया कि यह उनका हम और कर रहे हैं और इसमें आपका हम performance शुटु हूं मैं तो हमेशा राजी हूँ और हमेशा मैं आपके साथ में हूँ आप मुझे याद रखते हैं और इसके इलाबा शाषी कान जी उनके इंडिनीन्पेस गाने सुनते हैं इंडिन बेहर रिटम गाने सुनते हैं। इन सब séко ऑणर कर रहे हैं स्टेजी पर ऐधी बहुत बड़ी बात है, और मूजिसेंस जब ऑणर करने को मिलता है तो ऐक उसकी बात होती है, तो मैं इस शो का इस पूरी शाम का एक हिस्सा हूँ और मुझे फक्र है, मुझे खुशी है इस बात की कि मैं इस शाम के साथ में जुड़ा हूँ थैंक यू दिनेज जी आपने मुझे इसके लिए चुना है और मेरी कोशिश ही रहेगी कि जो आने वाली आडियंस है वो इस शो का भरपूर मज़ा ले और मेरे परफॉर्मेंस का मज़ा ठाके जाए दोनों मुख्तलिफ चीजे हैं, दोनों अलग अलग चीजे हैं दोनों का अपना एक मज़ा है, जब आप रेकॉर्डिंग स्टूडियो में रेकॉर्ड कर रहे हैं, तो आप एक ही चीज को सो बार रेकॉर्ड कर सकते हैं लेकिन ओडियंस के सामने आपको वन टेक होके होना पड़ेगा अच्छा है तो अच्छा है, बुरा है तो बुरा है, तो और उसका रियक्शन इंस्टिंट रियक्शन आता है, तो वो एक अलग अपनी मज़ा रहता है, जब मैं स्टेज पर परफॉर्म करता हूं, जब ओडियंस मज़ा लेती है, मज़ा लेती है, मेरा मज़ा दुगना हो जैसे लोग सारे सेलेप्स को सारे you know front लोगों को जानते हैं से रफी साथ ते किशॉर कुमार ते जितने talented वो थे उतने ही talented हमारे musicians भी थे तो हम लोग की ये बस एक छोपी सी कोशिश है और special thanks to जावेद भाई कि ये प्रोग्राम में उन्होंने हमारे साथ दिया और इस कोशिश में हम वो original legends musician को felicitate कर रहे हैं और ये कोशिश बस उसी का एक हिस्सा है ये प्रोग्राम भी उसे सिलसेले का एक प्रोग्राम है तो और ये स्वरालाब को 14 साल पूरे हो गए हमारे ये काम करते होगे स्वरालाब की ज़र्नी जो शूरू ही थी वो अकिले से शूरू ही थी और आज स्वरालाब की इस जर्नी में legends leg, पेरेलाल जी हमारे साथ जुड़े हुए है जौनी लिवर है और industry के तमाम केसी सरे आज जावे जो आज वो जगह पे शक्सियत है वह अपने साथ जूड़ी है आध काभी मेरे गानें इसके लावा यह जो टीन लेजन्ड है गोर्ग भाई है रशीद खाय साथ है शषीकान जी है इन तीनों के कुछ मिक्शर गाने जिसमें इन्होंने रिजम अरेंजमेंट किया है या फिर बुलबुल तरंग बजाया है राशिद भाई ने या गोरग भाई ने गिटार बजाया है वो मैं गाने कुछ एक मेडली के तौर पर मैं सुनाओंगा